यहां है RealMitken Pro तो करते हैं इसका Unboxing सबसे पहले Box को करते हैं Open तो यहां इपर दोस्तों आपको मिलता है एक Documentation का यहां पर एक अलग से Separate Case और इसी में मिल जाता है एक Sim Ejector Tool और यहां पर Back Cover और सांथ में इसके अंदर Documentation लगे हुए हैं इसके हम अलग बात करें यहां पर सबसे पहले स्मार्टफोन देखें तो स्मार्टफोन काफी प्रीमियम देखने में लग भी रहा है और दोस्तों यहां है पुरा का पुरा स्मार्टफोन यहां है फ्रांट का लूग और पीछे में वाव क्या लूग है काफी premium look आता है glass finish यहाँ पर देखने के मिल जाता है Realme का branding है और इसे करते हैं on on करने का बात करते हैं इसे side अब हम बात करते है charger तो यहाँ पर box में मिलता है charger जो कि है 33W का phone को काफी जल्ब भी charge कर देगा और इसी के साथ मिलता है USB Type-C to Type-A का data cable जो की काफी अच्छा quality के साथ आता है तो इसे करते हैं side और phone में मिलता है 6.720 का full HD IPS LCD screen और दोस्तो इसमें लगा हुआ Snapdragon का 695 का एक 5G processor उपर और side का bezels काफी पतले हैं और नीचे में chin भी काफी पतला दिया गया है सबसे bottom में बात करेते हैं यहां पर मिलता है USB Type-C का एक port उसी के साथ एक mic और यहां पर 3.5mm का jack मिलता है जो की काफी plus point है और साथ में एक speaker phone के top में मिलता है एक noise cancelling mic देख लीजे यहां पर आपको noise cancelling mic दिखाई दे रहा होगा और यहां पर right में बात करेते एक power button रूशी में आपको fingerprint sensor include दिया गया है उसको उपर volume control बटन और left में मिल जाता है steam card slot यहां पर हम पीछे में बात करेते काफी premium look है glass back है और dual area camera का setup है एक LED flash दियाता है तो दोस्तों यहां पर finally यह है पूरा का फूरा phone 190 gram का यह phone आता है और वहाँ इसमें 5000 image का battery लगा हुआ है 33 Watt का fast charger दिया गया है यह जो smartphone ने Android 12 के सांथ आता है और इसमें आपको realme UI 4 देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों यह जल्द ही आपको इंगया में देखने को मिलेगा जो की 8 December को launch होनी वाला है और इसका हम overall बात करें तो काफी premium look वेगरा आ जाता है front camera के बात करें तो 16 megapixel का selfie camera यहां पर लगा हुआ है और पीछे में dual area camera में 108 plus 2 megapixel का camera लगा हुआ है camera काफी अच्छा है तो इसका हम price के बात करें तो चाइना का price है 18300 रुपे एक variant का और दूसरा price है 21600 रुपे तो आई होब कि इससे भी कम price में दोस्तों यहां पर इंडिया में यह smartphone launch हो आप इससे smartphone के बारे में क्या कुछ काना चाते हैं हमें comment कर दिजिए और दोस्तों इस channel को subscribe किजिए अगर video पसंद आया है तो like जरूट कर दिजिएगा और दोस्तों के साथ share करना न भूलेगा